आ गए सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं CA Rahul Garg स्वागत करता हूं आप सब बच्चों का अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में 21 डेज रिवीजन हमारा चल रहा है, जिसके अंदर 17 डेज हम कर चुके हैं। हमारे तीनों ही सब्जेक्ट्स के लिए 21 डेज रिवीजन जो है चल रहा है, advance account, costing and FMSM के लिए, जिसमें आज का लेक्चर डेडिकेटेड रहेगा FMSM को। बच्चे जानना चाह रहे हैं सर एफएम का है या एसएम का, तो बता दें भाई हमारे एफएम के सभी सेशन खत्म हो चुके हैं और एसएम में भी हम 3 चैप्टर अपने खत्म कर चुके हैं। आज बारी है डे नंबर 18, सेशन नंबर 18 की, जिसमें हम बात करेंगे स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के चैप्टर नंबर 4 की, जो कि है स्ट्रेटेजिक चॉइसेस। कुल मिलाकर हमारे 4 सेशन रहते हैं, आज का 18, फिर 19, 20 और 21। तो इन 4 सेशन के अंदर <laughs> जो 2 सेशन होंगे 18 और 19, इसमें बात करेंगे स्ट्रेटेजिक चॉइसेस की, और लास्ट वाला जो चैप्टर आ जाएगा वहां पर स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंटेशन और इवैल्यूएशन की बातचीत जो है करेंगे अंतिम 2 सेशन के अंदर। अगर आप इस वीडियो तक पहुंच गए पुत्र, सब तो पहला वीडियो नो लाइक कर देना, सो that मैनू पता चल जाए तो मजा आ रहा हैगा। और जो भी मैं करवा रहा हूं आपके अटेम्प्ट के लिए बेहद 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 इंपॉर्टेंट चीजें रहने वाली हैं। जो भी हम यहां पर फाइल यूज करें वो आपको हमारे Telegram channel से मिल जाएगी। इसी के साथ आज का सेशन पुत्र करते हैं स्टार्ट। बोलो जय माता दी, बोलो जय माता दी। आइए जी, 21 days challenge for advance account cost and FMSM, और आज का जो बाउंड्री है उसे हम जो है फिक्स कर लेते हैं कि भैया आज डे नंबर 18 है, जहां पर स्ट्रेटेजिक चॉइसेस की बात करनी है और सामने लिखा है 1, मतलब आज पहला लेक्चर है स्ट्रेटेजिक चॉइसेस का, पहला रिवीजन चल रहा है। डे नंबर 19 में मिलोगे तो इसी चैप्टर की रिवीजन की बातचीत हम आगे बढ़ाएंगे। स्ट्रेटेजिक चॉइसेस क्या कहता है चैप्टर, नाम से क्लियर है, स्ट्रेटेजिक चॉइसेस बहुत बार आपको चूज करना होगा आउट ऑफ वेरियस ऑप्शन की क्या मैं ये करूं, क्या मैं ये करूं। अगर आप बिजनेस एक्सपेंड करने का सोच रहे हैं, क्या मेरा जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है क्या मैं इसी में एक्सपेंड कर लूं या टोटली अनरिलेटेड बिजनेस में कर लूं। अगर इसी बिजनेस में करना है तो क्या मैं कहीं पर ज्योग्राफिकल लोकेशन कहीं पर नया खोल लूं, या फिर क्या मैं बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर लूं, क्या मैं फॉरवर्ड इंटीग्रेशन कर लूं, मैं किस तरह से आगे बढ़ूं। या फिर मान लीजिए आपका बिजनेस नहीं चल पा रहा ढंग से, अब आपको सोचना है कि क्या करूं, क्या यार मैं अगर मान लो हम 4 डिफरेंट प्रोडक्ट लाइंस बनाते हैं तो जो प्रोडक्ट लाइन नहीं चल रही क्या उसको बंद कर दूं, क्यों फालतू में चलाना, या फिर क्या मैं इसको टर्न अराउंड करने की कोशिश करूं, या फिर और कोई ऑप्शन। तो इस तरह से there are plethora of choices which an organisation faces in the today's competitive environment. बात इतने सी है, आपको वो वाली चीज को चूज करना है जिसके बलबूते आप अपने आप को लेकर आगे बढ़ सकें और सर्वाइव कर सकें इस ever evolving dynamic competitive environment के अंदर। इसी के बारे में जो खूब चर्चा इस पुत्र चैप्टर के अंदर की जाती है। तो कुछ सवाल मैं आपके सामने लेकर आया हूं, कुछ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, कुछ केस स्टडी और कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आ जाइए जी, पहला प्रश्न आपके सामने यो रहा।
हाँ जी, Gautam and Siddharth, two brothers, are the owners of a cloth manufacturing unit located in Faridabad. ठीक है, they are doing well and have substantial surplus funds available within the business. कहता जी बढ़िया काम चल रहा है और उनके पास ना कुछ फंड्स अवेलेबल हैं। They have different approaches regarding corporate strategies to be followed to be more competitive and profitable in future. पैसा सरप्लस है, आगे कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन कहता बात ऐसी है कि दोनों की जो स्ट्रेटेजी है ना, डिफरेंट अप्रोच है दोनों की रिगार्डिंग द कौन सी स्ट्रेटेजी उनको फॉलो करनी चाहिए। Gautam is interested in acquiring another industrial unit located in Faridabad, manufacturing the stationery items like permanent markers, notebooks, pencils, sharpeners, envelopes and other office supplies. तो जो गौतम है, दोनों भाइयों में से जो गौतम है वो कह रहे हैं कि भाई फरीदाबाद में एक और इंडस्ट्रियल यूनिट है जहां पर ये <coughs> स्टेशनरी का सामान बनता है, तो हम क्या करते हैं उसको एक्वायर कर लेते हैं। ठीक है। On the other hand question says पुत्र Siddharth desires to start another unit to produce the readymade garment. अभी क्या करते हैं, ध्यान से देखेंगे, अभी ये क्या कर रहे हैं, क्लोथ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, अभी कपड़ा बनाते हैं, मतलब रॉ कपड़ा, उस कपड़े को शायद आगे बेच देते होंगे, फिर जिनको बेचते हैं वो रेडीमेड क्लोथ्स बनाते हैं, जैसे कि कोट हो गया, जैसे कि टी शर्ट हो गया, जैसे कि हैंकी हो गया, तरह तरह की क्लोथ्स, शर्ट, ट्राउजर एक्सेट्रा। तो दूसरा भाई जो सिद्धार्थ वो कह रहे हैं कि भाई हम क्या करते हैं, एक और यूनिट स्टार्ट कर लेते हैं, हम खुद ही रेडीमेड गारमेंट बनाना स्टार्ट कर देते हैं, क्लोथ तो अपने पास है ही है, तो हम खुद ही रेडीमेड गारमेंट बनाना स्टार्ट कर देते हैं। क्वेश्चन कह रहा है भैया discuss the nature of strategic choices being suggested by the two brothers with reference to the payoff and risk involved. तो कहता आप बताओ कि दोनों ब्रदर की जो चॉइस है उसको टेक्निकल नेम दो। It says identify the strategic choices being suggested by this two brother with reference to the payoff and risk involved. मतलब क्या फायदा और क्या रिस्क इसमें रहेगा। तो साफ-साफ पता लग रहा है जी गौतम जो है वो टोटली क्लोथ वाले बिजनेस से उठकर जाना चाहते हैं डिफरेंट बिजनेस में, यानी कि वो कर रहे हैं टोटली डिफरेंट काम जिसको बोलते हैं कॉन्ग्लोमरेट डाइवर्सिफिकेशन। जबकि जो सिद्धार्थ है वो उसी बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो हम उसको बोलते हैं कि आप सेम बिजनेस में बढ़ा रहे हो, तो that is your vertically integrated diversification. इस तरह से बात जो है रहेगी। तो आइए देखते हैं, Gautam wishes to diversify in a business which is not related to the existing line of product can be termed as the conglomerate diversification. Conglomerate diversification basically किया जाता है रिस्क मैनेज करने के लिए, क्योंकि अगर आप एक ही बिजनेस पे अपने सारे फंड्स लगा देंगे, एक ही बिजनेस में सारी एनर्जीज लगा देंगे, कभी भगवान ना करे कोई ऊंच नीच हो गई भैया, तो उस केस में आपका एक ही बिजनेस था और आपके पास रिस्क डाइवर्सिफाई करने का कोई और चारा नहीं था, इसलिए अगर कभी भी थोड़ा सा भी प्रॉब्लम आया तो आप एकदम से सेटबैक लेने की हालत में नहीं रहोगे। लेकिन अगर आपके मल्टीपल ऑफ बिजनेसेस होंगे, एक ही समय पर सभी बिजनेसेस हमारे हिट हो, ऐसा मुश्किल रहेगा। तो गौतम की अप्रोच जो है वो इस बारे में है कि भाई डाइवर्सिफाई रिस्क होना चाहिए, इसलिए वो कॉन्ग्लोमरेट की तरफ जा रहे हैं। He is interested in acquiring another industrial unit located in Faridabad manufacturing stationery items like pencil, marker, notebook, sharpener, envelope etcetera, which is not related to the existing product. तो कहता भैया कॉन्ग्लोमरेट डाइवर्सिफिकेशन में जो नया जो बिजनेस आप देख रहे हो या फिर जो प्रोडक्ट है वो टोटली डिसजॉइंटेड होता है from the existing business product in every way, totally unrelated diversification होती है, किसी भी प्रकार का कोई रिलेशन नहीं होता मेरे एग्जिस्टिंग बिजनेस के साथ।
ठीक है ना। कहता जी प्रोसेस, टेक्नोलॉजी, फंक्शन, किसी भी तरह से कोई कनेक्शन नहीं है between the new products and the existing one. Simply बोलें तो conglomerate diversification has no common thread at all with the firm's present position. तो ये भैया कॉन्ग्लोमरेट को आपने चिपकाना था यहाँ पे। ऐसा नहीं एग्जाम में वर्ड बाय वर्ड यही लिख कर आने, लेकिन हाँ कुछ कीवर्ड्स इसमें से आपको मेंशन करने होंगे, बाकी आप अपनी नॉलेज के हिसाब से यहाँ पर देकर आ सकते हैं। वहीं अगर बात करते हैं सिद्धार्थ की, on the other hand Siddharth seeks to move forward in the chain of existing product by adopting vertically integrated diversification, या फिर आप इसको फॉरवर्ड इंटीग्रेशन भी कह सकते हैं। होता क्या है जी, मान लीजिए आप इस पर्टिकुलर लेवल पर ऑपरेट कर रहे हैं, ये आपके ऑपरेशंस हैं एज ऑफ नाउ। हम कहते हैं भैया अगर आप पीछे या आगे जाते हैं तो हम इसको कहते हैं vertically integrated diversification. Vertically integrated diversification. अगर आप पीछे की तरफ जा रहे हैं तो हम बोलते हैं जी बैकवर्ड, अगर आप आगे की तरफ आ रहे हैं तो हम बोलते हैं फॉरवर्ड। ये आगे पीछे का क्या मतलब है भाई? बैकवर्ड का मतलब हो गया कि जब आप close to the raw material जा रहे हैं, <coughs> जहां से आपके सप्लायर्स आपको मटेरियल सप्लाई करते हैं, अगर आप उस तरफ जा रहे हैं close to the source of material तो वो बैकवर्ड है। आप आगे सप्लाई करते हैं दूसरे यूनिट्स को जो कि फर्दर रेडीमेड गारमेंट बनाते हो, मतलब जो आपके कस्टमर्स हैं। So if you are moving further towards the customers, towards your customers, then that is called as the forward. तो यहां पर क्या हो रहा है, आपका काम था क्लोथ मैन्युफैक्चर करना, अब आप कह रहे हो भाई मैं तो रेडीमेड गारमेंट बनाना चाहता हूं, मतलब आप फॉरवर्ड जा रहे हैं उस क्लोथ से आगे जो चीज बनती है, अब आप वो कह रहे हैं कि हम खुद ही ये वाली चीज बनाना स्टार्ट कर देते हैं। So the cloth being manufactured by the existing process can be used as a material, raw material for the garment manufacturing business. Obvious सी बात है, जो हम क्लोथ बना रहे हैं, अगर मैं रेडीमेड गारमेंट बनाना चाहता हूं तो जो हम क्लोथ बना रहे हैं अपने एग्जिस्टिंग यूनिट में, उसका जो आउटपुट आया वो मेरे दूसरे यूनिट के लिए जो मैं नया स्टार्ट करना चाह रहा हूं रेडीमेड वाला, उसके लिए इनपुट हो जाएगा। In such diversification, the firms opt to engage in businesses which are related to the existing business of the firm. The firm remains vertically within the same process, moves only forward or backward in the chain. ये जनरल हो गया, हमारे केस में तो फॉरवर्ड जा रहे हैं। It enters specific product or process step with the intention of making them into new businesses for the firm. And main characteristic क्या है, the firm does not jump outside the vertically linked product process chain. तो सिद्धार्थ जब कह रहे हैं कि भाई इसी बिजनेस में हम आगे बढ़ जाते हैं, क्लोथ बनाना स्टार्ट कर देते हैं, सॉरी रेडीमेड गारमेंट बनाना स्टार्ट कर देते हैं, तो उसके बैक ऑफ द माइंड पर रीजन ये है कि भाई क्यों अनरिलेटेड बिजनेस में जाना है, टोटली एक डिफरेंट पाथ होगा, न्यू पाथ होगा, उसमें क्या चैलेंजेस हैं, क्या रिवॉर्ड्स हैं, आपको नहीं पता। तो सिद्धार्थ का ये मत है कि भाई हम शुरू से इस बिजनेस को करते आए हैं, हमें इस बिजनेस की नॉलेज भी है, तो हम इसी बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं rather than going into all together a new business. Okay, so both type of, अब अगर हम कंक्लूजन दें अपना, तो both type of diversification have their own risk. In conglomerate there is no linkage with the customer group, customer marketing function, technology used, which is a risk, क्योंकि सब कुछ आपके लिए नया है, उस टाइप के कस्टमर की क्या प्रेफरेंसेस है, क्या टेस्ट है, आपको बहुत डीप स्टडी जो है एनालिसिस करना होगा, उसके बिना आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे। लेकिन in the case of vertical integrated diversification there is a risk of lack of continued focus on the original business. तो रिस्क तो वहां पर भी है कि आपका जो मेन बिजनेस क्लोथ वाला पता चले, आपने उसको छोड़कर आप कहते हैं भाई रेडीमेड गारमेंट में ना पैसा बहुत है, अपन इसी बिजनेस को करेंगे, और आप उस बिजनेस से अपना ध्यान हटा के जो कि आपका मेन बिजनेस था जिसके बलबूते आज आप दूसरा बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे थे, तो रिस्क तो दोनों में रहेंगे। कंक्लूजन में आप अपनी तरफ से भी और चीजें ऐड कर सकते हैं। तो ये था हमारा पहला प्रश्न, बहुत बढ़िया।
उसके बाद अगला प्रश्न आते जी हमारे सामने, explain the characteristics of stability strategy. तो स्ट्रेटेजिक चॉइसेस चैप्टर में कई तरह की स्ट्रेटेजी डिस्कस करी जाती है, जिसमें से एक होता है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी। उसके कैरेक्टरिस्टिक पूछ रहे हैं कि भैया कैसे दिखती है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी। अब नाम से ही क्लियर है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी। कई लोग इसको ये मान लेते हैं कि स्टेबिलिटी मतलब तुम तो कुछ करना ही नहीं चाहते। नहीं, ऐसा नहीं है। आज की डेट में हर किसी, everybody has the aspirations, everybody wants to grow, लेकिन रियलिस्टिक पिक्चर भी आपको साथ में रखनी चाहिए। कई बार हम इतने एग्रेसिवली आगे बढ़ने के पीछे पड़ जाते हैं कि अपना जो एग्जिस्टिंग, जो हमारा एज ऑफ नाउ वाला ढांचा है उसी को हिला डालते हैं, और पता चलता है कि आपने इतनी एग्रेसिवली इन्वेस्टमेंट्स करी कि हाँ हम ये भी कर लेंगे वो भी कर लेंगे, जो आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस था वो भी आपका खत्म हो गया, and you had to close down the business. तो सबसे पहले इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जो बिजनेस आपका चल रहा है ना उसमें आप स्टेबल हो जाइए। ऐसा अपने आप को बना लीजिए, कहते हैं ना अंगद के पैर की तरह, भैया ऐसे हो जाओ उस बिजनेस में कि कोई माइक का लाल तुमको हिला ना सके। पहले तुम इस बिजनेस को जमा लो, उसके बाद जो तुम्हें करना है वो कर लेना। लेकिन अभी as of now it is very important, क्योंकि आज की डेट में आप किसी भी बिजनेस का नाम लो, any type of business you think, any product, any service, day by day new set of competitors are coming in. तो आपके लिए बड़ा आवश्यक है कि सबसे पहले जो थ्रेट है ना हमारे आसपास, इससे बचना। और उससे आप कब बच पाएंगे? अगर आपने अपना एक बार सिक्का चला दिया, उसके बाद बाय वर्ड ऑफ माउथ आपका प्रोडक्ट चलेगा, आपका बिजनेस दौड़ेगा। लेकिन for that it is very important कि आप पहले अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश कर लें। तो उसके लिए है स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी, जहां पर हम कुछ नयापन नहीं लाने की कोशिश करेंगे, जो एग्जिस्टिंग है हम उसी को लेकर चलेंगे। अपने रिसोर्सेज, कैपेबिलिटीज को इस प्रकार से यूज करेंगे कि हम कोर कॉम्पिटेंसीज डेवलप करेंगे। कोर कॉम्पिटेंसी डेवलप होती है जब आप अपने रिसोर्स कैपेबिलिटीज को उसी तरह से यूज करते हैं continuously over a period of time, keep on using that, तो तब जाकर हमारी बनती है कोर कॉम्पिटेंसीज और हम कॉम्पिटिटर्स के ऊपर एक एडवांटेज लेते हैं जिसको बोलते हैं कि भैया कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। तो वो सब आपको स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी से ही आएगा। आइए देखते हैं। It says a firm opting for this strategy stays within the same business, same product, market posture and function, maintaining the same level of effort as at present. The endeavor is to enhance the functional efficiencies in an incremental functional efficiency. जब functional level पढ़ते हैं हम, जब एक तरह से आप कह सकते हैं कि functional structure भी पढ़ते हैं, तो वहां पर जितने भी फंक्शन है, फाइनेंस है, परचेज है, एचआर है, प्रोडक्शन है, एडमिन है, तो कहता हम फंक्शनल एफिशिएंसीज को एनहांस करना चाहते हैं धीरे धीरे इंक्रीमेंटल वे में, कि अब हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी फंक्शंस है वो पूरी तरह से पक्के हो चुके हैं, बेस्ट चीज हम यहां पर अपने कर रहे हैं। Through better deployment and the utilization of resources, assessment of the firm is that the desired income and profit would be forthcoming through such incremental improvement in the functional efficiency. और ऑर्गेनाइजेशन को ये लगता है जो स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी में जाते हैं कि जिस जैसे जैसे हम इंक्रीमेंटल धीरे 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 इंप्रूवमेंट अपनी फंक्शनल एफिशिएंसी में करते रहेंगे, वैसे ही हमारा जो प्रॉफिट है वो बढ़ता रहेगा।
Stability strategy does not involve a redefinition of the business corporate. कहता भाई ऐसा कुछ नहीं कर रहे कि पहचानो अपने आप को, जानो अपने आप को, कौन हो तुम, क्यों आए। नहीं भाई, कहते हैं जान लिया हमने भाई, हमारा विजन मिशन गोल ऑब्जेक्टिव सब तय है, अब तो जो हम करते हैं हम उसी को करते रहेंगे। It's a safe strategy that maintains the status quo, मतलब जो हमारा स्टेटस है वो मेंटेन हमारा रहेगा। It does not warrant much of the fresh investment, ऐसा कुछ नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट हम एक्स्ट्रा नहीं कर रहे। रिस्क इन्वॉल्व बहुत कम है स्ट्रेटेजी में, क्योंकि जिस चीज की हमें नॉलेज है, जो काम हमें आता है भैया उसी काम को हम कर रहे हैं। मान लीजिए आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए, सीए बन गए, सबसे पहले तो आप घर में पाओगे भंगड़ा, बल्ले बल्ले और बल्ले बल्ले, सीए बन गए। अब आपने सोचा क्या करूं, जॉब करूं या प्रैक्टिस करूं। किसी ने कहा प्रैक्टिस कर, ठीक है, आपने प्रैक्टिस का सोच लिया, लेकिन मैं हमेशा बताता हूं बच्चों को कि प्रैक्टिस करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उससे पहले अगर आप दो तीन साल किसी अच्छे कॉर्पोरेट में काम कर ले तो आपको काम करने का सलीका तरीका पता चल जाएगा। ठीक है, आपने तीन साल मेरी सलाह मान के किसी बिग फोर में किसी तगड़ी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर लिया जिन्होंने खून पसीना आपका बहा दिया, और अब आप एक पक्के जो है बन चुके हो, परिपक्व हो चुके हो, एक मैच्योर्ड मैन हो चुके हो। अब आपने कहा भाई अब मैं अपनी प्रैक्टिस खोलूंगा, आपने प्रैक्टिस खोली है, प्रैक्टिस में आए दिन आपका लोगों से मिलना जुलना होता है, मिलना उठना बैठना होता है। अब कई लोगों की ना फितरत होती है, मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूं, कई लोगों की फितरत होती है कि आप बैठे हो प्रैक्टिस कर रहे हो, क्लाइंट आता है, अब क्लाइंट अपने डॉक्यूमेंट्स देता है, बताते हैं जी मेरा ये बिजनेस है, आप मेरे लिए कर देंगे, ये कर देंगे, कंप्लायंसेस कर देंगे, जीएसटी, इनकम टैक्स, ये वो फलाना ढिमका। अब होता क्या है, आपका कोर क्या है, आपने चार्टर्ड अकाउंटेंसी क्यों करी, आपने यही सब सीखा <laughs> तो ये आपका कोर है। लेकिन कई लोगों की ना आदत होती है, जैसे ही क्लाइंट आया, क्लाइंट के डॉक्यूमेंट्स पढ़े, अरे बाप रे इतने रुपए का प्रॉफिट कमा रहे हैं, क्लाइंट क्या करता है, चेक करता हूं, सर्च करता हूं कैसे इस बिजनेस में आ सकते हैं, और उस चीज के सपने देखने में लग जाते हैं, अपना मेन काम छोड़कर, अपना मेन काम छोड़कर। फिर कोई पर्सन आता है, किसी से आपकी बात हुई, मान लीजिए कोई रियल एस्टेट पर्सन है जो कि प्रॉपर्टी में डील वगैरह करता है, और प्रॉपर्टी में नॉर्मली वन परसेंट जो कॉमन चलता है पूरे भारत भर में कि भाई जो भी ट्रांजैक्शन होती है उसका वन परसेंट जो डीलर को मिलता है। अब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आप प्रैक्टिस में हो, तो नेटवर्क तो है ही है, तो आपका मन किया क्यों ना आप भी रियल एस्टेट में घुस जाओ। अरे भाई क्या कर रहे हो तुम, ये काम करने के लिए आए हो क्या? पहले भैया अपनी प्रैक्टिस को जमा ले। अभी अभी तू नया नया काम करने लगा है, अपने क्लाइंट्स के बिजनेस में तो घुसना चाह रहा है, रियल एस्टेट की तो ट्रांजैक्शन करना चाह रहा है, अच्छा लगेगा तो बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट लोगों को दिखाने जाएगा प्रॉपर्टी, हाँ जी साहब ये वाली प्रॉपर्टी ले ले लो, करना होगा कभी बाद में सोच लेना, अभी काम है मेन जिस चीज में तुम कोर कर सकते हो भाई। तो कहते अगर ऐसा काम करोगे तो रिस्क इन्वॉल्व भी इसमें कम है, लेकिन अगर इधर उधर घुसने की कोशिश करोगे, जो एग्जिस्टिंग है उस पर ध्यान नहीं दोगे, तो जो अच्छे क्लाइंट जो तुम्हें मिले थे, जो चाहते थे तुम समय पर उनका काम करो, उनका तो तुम काम कर नहीं करे, वो तो छोड़कर दूसरे सीए के पास चले जाएंगे, और जिस नए काम में तुम घुसे थे उसकी तुम्हें नॉलेज है नहीं, तो होगा क्या, टाइम टाइम फिस हो जाएगी। तो इसलिए कहते हैं स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी करना बड़ा जरूरी है। While opting for this strategy, the organization can concentrate on its resources and existing business product market, leading to building the core competencies. मतलब मैं इस कदर अपने बिजनेस में अपने आप को एस्टेब्लिश कर लूंगा कि कोई कॉम्पिटिटर आकर मुझे हिला नहीं पाएगा।
And the firm with the modest growth objective choose this strategy. मतलब ऐसी फर्म्स जिनका बहुत ज्यादा फूफा ऐसा ग्रोथ नहीं चाहते कि भाई अपने को ना बस भाई इतने बिलियन डॉलर कमाने हैं, अपना हर कंट्री में सिक्का होना चाहिए, हर सिटी के अंदर अपना नाम होना, ना कहता भाई मोडेस्ट ग्रोथ ऑब्जेक्टिव, बहुत ज्यादा एग्रेसिव नहीं है हम, वी आर हैप्पी, संतोषम परम सुखाय वाले लोग हैं हम, संतोषम परम सुखाय जो मिला है उसमें खुश रहने वाले लोग हैं, उन लोगों के लिए वाली स्ट्रेटेजी बहुत बढ़िया काम में आती है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 3 हमारे सामने। With the global economic recession of, uh, with the global economic recession, Soft Cloth Limited incurred significant losses in all its previous 5 financial year. पिछले 5 साल से लॉस ही हो रहे हैं। Currently they are into manufacturing of cloth made of cotton, silk, polyester, rayon, lycra and blends. Competition is intense on account of cheap import. Companies facing cash crunch has not been able to pay the salary to its employee in the current month. भाई बड़ी हालत खस्ता है, है तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, लेकिन लग रहा है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन है, क्योंकि डिस्क्राइब इस तरह से किया, कहता है जी suggest a grand strategy that can be opted by Soft Cloth. अब ग्रैंड लिखने से कुछ तो होगा नहीं भैया, तो सिंपल यही कह दो कि सजेस्ट अ स्ट्रेटेजी। तो कहता भाई सॉफ्ट क्लोथ वालों के लिए क्या करें। क्वेश्चन पढ़कर पता चल गया हालत खस्ता है, significant losses in all the previous 5 years, cheap import के कारण कंपटीशन खूब इंटेंस हुआ हुआ है, कंपनी का कैश क्रंच है, कहता भाई सैलरीज भी इंप्लॉइज को दे नहीं पाए हैं करंट मंथ में, तो क्या करें, स्ट्रेटेजी बताओ। सबसे पहले तो हम कहेंगे भैया इनको तो बहुत सारे चैलेंजेस हैं, इकोनॉमिक रिसेशन चल रहा है, ये तो हो गया एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का चैलेंज, ऊपर से इंटरनली भी हम चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, कैश क्रंच है, सैलरीज भी हमने पे नहीं की, तो कंपनी को क्या करना होगा, they will have to first of all think can they turn it around, क्या इसको रिवर्स कर सकते हैं, अगर हाँ तो टर्न अराउंड स्ट्रेटेजी, अगर टर्न अराउंड करने के बाद भी लगा नहीं कर सकते तो रिट्रेंचमेंट स्ट्रेटेजी, मतलब इस पर्टिकुलर डिवीजन को निकाल दो, और अगर लगा कि नहीं भाई पूरी ऑर्गेनाइजेशन इसी डिवीजन के बेस पे चल रही है तो हो सकता है आपको लिक्विडेशन में भी जाना पड़े, चाहते या ना चाहते। ठीक है, आइए देखते हैं। सो इट सेज पुत्र, the company is facing internal as well as external challenges. External environment is in the economic recession and the organization is facing cash crunch also. Company needs to work on the retrenchment or turnaround strategy. सबसे पहले बात करते हैं जी strategy suitable in case of issues. जो हमने बोला कि टर्नअराउंड या रिट्रेंचमेंट करना है, ये स्ट्रेटेजी की क्या निशानी है, मतलब कब लगाई जाएगी, आपके बिजनेस में क्या ऐसी फीचर्स हमें दिखेंगे जिसके कारण हमें लगेगा कि भैया अब तो ये तुम्हें लगाना पड़ेगा। तो क्या-क्या निशानियां हैं। कहता अगर नेगेटिव कैश फ्लो है, परसिस्टेंट काफी समय से नेगेटिव कैश फ्लो चल रहा है, पॉजिटिव नहीं हो रहा, हमारे प्रोडक्ट या सर्विस जो है अनकॉम्पिटिटिव हो चुका है, वो तो उसने बताया कि भैया चीप इंपोर्ट के कारण कंपटीशन बहुत है, मतलब हमारा सामान नहीं बिक रहा, मार्केट शेयर हमारा डिक्लाइन होता है जरा, ऑब्वियस सी बात है अगर मेरा सामान नहीं बिक रहा तो भाई किसी और का तो बिक रहा है ना, मतलब मेरा मार्केट शेयर कम हो रहा है। फिजिकल फैसिलिटी डिटीरियोरेट होती जा रही है, मतलब जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं, स्टाफ ज्यादा है, इंप्लॉइज का टर्नओवर बहुत ज्यादा है क्योंकि इंप्लॉय छोड़कर जा रहे हैं, इंप्लॉइज को जब ना सैलरी मिल रही है ना उन्हें कुछ ग्रोथ प्रोस्पेक्ट दिख रहे हैं, तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ इंप्लॉइज नहीं रहना चाहते, मोरल लोगों का लो है और कुछ भी अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। मिसमैनेजमेंट का सिंपल सा मतलब है कि भाई हमसे ना इनकम आ रही है, खर्चे हमारे हो रहे हैं, प्रॉफिट हमारा हो नहीं रहा, लॉस हो रहे हैं, तो इस टाइप की ऑर्गेनाइजेशन क्या कहोगे, मिसमैनेज्ड तो कहोगे। The company may consider to substantially reduce the scope of its activity, this is done through an attempt to find out the problem areas and diagnose the cause of the problem. तो कहता है सबसे पहले प्रॉब्लम एरिया आइडेंटिफाई करो, क्या प्रॉब्लम है, फिर उसका कॉज ढूंढो। हो सकता है आपको रिड्यूस करना पड़े स्कोप, स्कोप रिड्यूस करने का मतलब हो सकता है जो पर्टिकुलर डिवीजन है उसको बंद करना पड़े, या फिर डिवीजन के अंदर के प्रोडक्ट लाइंस हैं, एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट लाइन को हमें बंद करना पड़े, फिर उसके बाद स्टेप्स आपको लेने होंगे टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स। ठीक है जी। These step result in different kind of retrenchment strategy. क्या क्या है? If the organization chooses to focus on ways and means to reverse the process of decline, तो हम कहेंगे कि भैया आप टर्न अराउंड स्ट्रेटजी अपनाना चाहते हैं, जहां पर आप पूरी तरीके से अपनी कोशिश करेंगे कि जो ये गलत चल रहा है ऑर्गेनाइजेशन में इसको खत्म करके हम किसी तरह से अपने आप को पॉजिटिव की तरफ लेकर आए। You will have to take a lot of steps. हो सकता है मार्केटिंग आपको अच्छे तरीके से करनी पड़े, हो सकता है अपनी कॉस्ट को कम करना पड़े, हो सकता है कुछ इंप्लॉइज को निकालना पड़े, व्हाटएवर। तो कई सारे स्टेप्स आपको लेने पड़ेंगे। कहता है दूसरी ऑप्शन है, if it cuts off the loss making unit division और एसबीयू और कर्टेल द प्रोडक्ट लाइन और रिड्यूसेस द फंक्शन, तो उसको बोलते हैं डाइवेस्टमेंट स्ट्रेटजी। की जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, पैसा डालते हैं तो हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट, जब आप रिवर्स करें तो हम बोलेंगे डाइवेस्टमेंट स्ट्रेटजी है। और if none of these actions work then it may choose to abandon the activities totally, means resulting in a liquidation strategy. हो सकता है हमें अपने बिजनेस को ही बंद करना पड़े, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को बंद करना पड़े। ठीक है, आगे देखते हैं कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमारे सामने। कहता जी इफ सप्लायर्स आर अनरिलायबल और टू कॉस्टली, जिनसे हम सामान लेते हैं सप्लायर, कहता जी अनरिलायबल है मतलब कभी भी मना कर सकते हैं या फिर बहुत कॉस्टली हैं, तो कहता हम क्या करें? बड़ी सिंपल सी बात है, उस केस में रॉ मटेरियल के ऊपर खुद का कंट्रोल ले लो, खुद से बनाना चालू करो। तो कहता है हॉरिजॉन्टल इंटीग्रेशन करेंगे, नहीं। बैकवर्ड इंटीग्रेशन करें, यही उत्तर है। मार्केट पेनिट्रेशन, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन, ये उत्तर नहीं है। करेक्ट आंसर क्या है? बैकवर्ड इंटीग्रेशन आपको करना चाहिए। मतलब बैकवर्ड मतलब आप उस चेन में पीछे रॉ मटेरियल तक पहुंच जाओ, रॉ मटेरियल के ऊपर जो है सप्लायर के ऊपर डिपेंडेंट ना होकर खुद का कुछ सोर्स जो है ढूंढे। Then it says next question, diversification primarily helps. कहता है लोग डाइवर्सिफाई क्यों करते हैं? टू रिड्यूस द कंपटीशन, जी नहीं। टू रिड्यूस द रिस्क, हाँ जी। To reduce taxes, no. To reduce the cost, no. तो करेक्ट आंसर है B, to reduce the risk. Diversify किया जाता है रिस्क रिड्यूस करने के लिए। डाइवर्सिफिकेशन से आप एक से ज्यादा बिजनेसेस में जब एक साथ रहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि एक समय पर, एक ही समय पर आपको सभी बिजनेस में झटका नहीं लगेगा। ठीक है जी, तो ये हमारा आज का सेशन रहा। इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे Telegram channel से। मैं मुलाकात करूंगा अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।